Hello guys, I am Rikky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. जैसा कि जान रहे हैं, हम लोग फिजिक्स पर पढ़ रहे थे और फिजिक्स में जो आज टॉपिक है वो है विद्युत धारिता अर्थात ELECTRIC CAPACITY। विद्युत धारिता क्या होती है, आज इसको हम लोग इस वीडियो में बेहतरीन ढंग से समझेंगे कि विद्युत धारिता आखिर कहते किसको हैं या विद्युत धारिता होता क्या है। चलिए देखिए, विद्युत मतलब करंट है ना, इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को धारा कहते हैं, इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को विद्युत कहते हैं। या और बात रही धारिता का, धारिता का अर्थ है जो धारण करता हो या जो अपने आप में या कह सकते हैं एक कैपेसिटी, तो वह क्या होती है, तो धारिता। तो ELECTRIC CAPACITY अर्थात विद्युत धारिता। देखिए क्या है डिफिनेशन इसका, किसी चालक पर जितना आवेश देने से, किसी चालक पर जितना आवेश देने से उसके विभव में एकांक वृद्धि होती है। किसी चालक में जितना आवेश देने से उसके विभव में एकांक वृद्धि होती है, उतने ही आवेश को उस चालक की धारिता कहते हैं। एकदम साफ डिफिनेशन है, कहीं कुछ है। देखिए किसी चालक है, जैसे मान लीजिए एक चालक है और किसी चालक पर इस पर कुछ आवेश देते हैं और कुछ आवेश देने से क्या होती है, इसके विभव में, इसके पोटेंशियल में एकांक वृद्धि होती है। जैसे मान लीजिए उदाहरण स्वरूप हम बात करते हैं, यह एक कंडक्टर है, है ना, यह एक कंडक्टर है, इस कंडक्टर पर हम एकांक आवेश दे रहे हैं या कुछ इस पर जो है, इस चालक पर हम कुछ आवेश दे रहे हैं, है ना, मान लीजिए चार्ज यहाँ से इसमें दे रहे हैं, तो यह जो मान लीजिए इसकी जो इसकी जो पहले से पोटेंशियल है, विभव है, वह मान लीजिए कि 25 वोल्ट है, यह जो है इतना वोल्ट का विभव इसमें ऑलरेडी है, मतलब इस कंडक्टर में 25 वोल्ट का विभव जो है, 25 वोल्ट की जो है विभव जो पोटेंशियल है वो ऑलरेडी इसमें उपस्थित है, है ना। अब इसमें हम चार्ज दिए और चार्ज देने के साथ जो इसकी पोटेंशियल 25 पहले थी, इस पोटेंशियल में जो एकांक वृद्धि हुई अर्थात 25 वोल्ट से मान लेते हैं 26 वोल्ट हुई, अर्थात आवेश देने के बाद कुछ विभव जो है इसका बढ़ा, कुछ पोटेंशियल एकांक विभव में इसकी वृद्धि हुई। जो 25 पहले से थी वह जो है आवेश आफ्टर चार्ज, आवेश देने के बाद यह कितना हो गया, 26 वोल्ट हो गया। तो क्या हुई, इसकी पोटेंशियल में एकांक वृद्धि हुई, इसके विभव में एकांक वृद्धि हुआ और इतना ही आवेश को उस चालक की क्या कहेंगे, धारिता। जितना चार्ज दिए और जितना से इसकी, अब कितना चार्ज दिए, जो चार्ज हम यहाँ से दे रहे हैं और जिससे इसकी पोटेंशियल जो है, जितना पोटेंशियल था इससे एकांक वृद्धि इसके पोटेंशियल में हो गए, हो गई, तो उस चार्ज की मात्रा को हम लोग क्या कहेंगे, उसको चालक की धारिता कहते हैं। देखिए किसी चालक पर जितना आवेश देने से उसके विभव में अर्थात उसके पोटेंशियल में एकांक वृद्धि होती है, उतने ही आवेश को, उसी आवेश की मात्रा को जो आपने दिया है यहां से, है ना, उतना आवेश की मात्रा को उस चालक की धारिता कहते हैं। मान लीजिए यह एक कॉपर वायर है, हमने समझाने के लिए कहा यह एक कॉपर वायर एक कंडक्टर है और इस कंडक्टर में जो है कि आप समझ सकते हैं कि 25 वोल्ट का जो है विभव ऑलरेडी है इसमें, है ना। तो अब हमने यहां से इसमें चार्ज देना स्टार्ट किया और चार्ज दिया लेकिन इसके वोल्ट में, इसके विभव 25 वोल्ट में कोई असर नहीं पड़ा। तो अगर असर इसमें एकांक वृद्धि भी नहीं हुई तो फिर उस आवेश को हम लोग धारिता नहीं कहेंगे, चालक की धारिता उसको, उसकी विद्युत धारिता नहीं कहेंगे। लेकिन ऐसा आवेश दिया जाए जिससे इसके विभव में जो 25 वोल्ट था ये इससे बढ़ करके एकांक वृद्धि हो और वह 26 हो जाए या और कुछ हो जाए, 25 से बढ़ जाए, तब जितना आवेश यहाँ दिया गया उस आवेश की मात्रा को हम लोग क्या कहते हैं, उतने ही आवेश को उस चालक की धारिता कहेंगे। तो इस जो यह जो कॉपर की कंडक्टर है इसको क्या कहेंगे, उसकी जितना सा आवेश देने से इसके एकांक विभव में अंतर होता है उस आवेश की मात्रा को हम लोग क्या कहेंगे, इस कंडक्टर की धारिता कहेंगे। कहेंगे कि इस कंडक्टर की धारिता जो है इतनी है। बात स्पष्ट है कि धारिता किसको कहते हैं या विद्युत धारिता किसको कहते हैं। बात साफ है कि आवेश की वह मात्रा जिसको देने के बाद कंडक्टर के विभव में जो है एकांक वृद्धि हो जाए, आवेश की वह मात्रा जिसको कंडक्टर में देने के बाद उसके विभव में एकांक परिवर्तन हो जाए तो वह उस कंडक्टर की धारिता कहलाती है। उस आवेश की मात्रा जिसको देने पर किसी कंडक्टर के विभव में एकांक वृद्धि हो जाए उस आवेश की मात्रा को उस कंडक्टर का क्या कहते हैं, धारिता कहते हैं, अर्थात कैपेसिटी कहते हैं। हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर क्यू कूलाम आवेश देने से किसी चालक के विभव में भी वोल्ट वृद्धि होती है तो चालक की धारिता C बराबर क्यू बटे भी होती है। C बराबर क्यू बटे भी, यह जो है आवेश की मात्रा है और यह वोल्ट है और यह जो है कैपेसिटी, यह कैपेसिटी बराबर निकाल सकते हैं आप। तो कहा अगर कूलाम क्यू कूलाम आवेश देने से, मान लीजिए हमने यहाँ क्यू कूलाम आवेश दिया, क्यू कूलाम आवेश देने से किसी चालक के विभव में भी वोल्ट वृद्धि होती है, यह जो है 25 वोल्ट था, अब ये 25 प्लस भी वोल्ट हो गया, इसमें भी वोल्ट की वृद्धि हो गई है ना, भी वोल्ट की वृद्धि होती है तो चालक की धारिता C बराबर, अब यहाँ से C बराबर फार्मूला निकालेंगे तो क्या होगा, Q बटे V, अर्थात जो आवेश की मात्रा यहाँ दी गई है वह Q बटे V, V का मतलब यहाँ कितना हुआ है 25 प्लस V। तो यह जो है फार्मूला है कि जिसके जिसके द्वारा कि आप कैपेसिटी निकाल सकते हैं, किसी चालक की धारिता निकाल सकते हैं, है ना। तो कहा अगर कूलाम क्यू कूलाम आवेश देने से किसी चालक के विभव में भी वोल्ट वृद्धि होती है तो चालक की धारिता C बराबर क्या होता है, Q बटे V, C बराबर Q बटे V। C जो है धारिता निकलेगी, Q जो है आवेश की मात्रा है जो इस चालक पर दी गई है, और V जो है वह वोल्ट की, वो V volt जो वृद्धि हुआ है वह उसका मान है, तो वह जो है विभव में वोल्ट की वृद्धि होती है तो चालक बराबर इतना। अब देखिए यहाँ पर अगर क्यू कूलाम आवेश दिया और चालक में विभव में कितना V volt की वृद्धि हो गई, तो यहाँ पर 25 प्लस V लिखना सही नहीं होगा, जो वृद्धि हुआ वह लिखना है, V volt की वृद्धि हुई तो V लिखना है, है ना। तो जो जितना वृद्धि हुआ जितने वोल्ट की वही इसके बटे में आएगा नीचे, तो C बराबर Q बटे V, यह हो गई चालक की धारिता C बराबर Q बटे V।
धारिता का एसआई मात्रक फैराडे, धारिता का एसआई मात्रक क्या है? फैराडे, अर्थात फैराडे एफ होती है, इसको इसमें इसको कैपिटल एफ से भी डिनोट करते हैं। तो धारिता का एसआई मात्रक फैराडे होता है, जिसको हम लोग कैपिटल एफ से भी डिनोट करते हैं, या आप समझ सकते हैं कूलाम बटे वोल्ट, क्यू से आवेश होगा, इसको हम लोग क्या कहेंगे? कूलम, यह कूलम होगा बटे वोल्ट होगा। तो कूलम बटे वोल्ट को हम लोग क्या कह सकते हैं? तो यहाँ से आप कह सकते हैं इसको फैराड, है ना, इसको फैराड कह सकते हैं, कूलाम बटे वोल्ट, क्योंकि जब कैपेसिटी का मात्रक फैराड होगा और कैपेसिटी का फार्मूला होता है क्यू बटे वी, तो हम आराम से कह सकते हैं क्यू का जो आवेश होगा कूलम होगा और we volt में होगा, तो कूलम बटे वी को हम लोग फैराड कहेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए, अगर मान लीजिए आवेश दिया हुआ है फाइव कूलाम, है ना, फाइव सॉरी या फिफ्टी कूलाम आवेश दिया हुआ है और वोल्ट में वृद्धि जो है फाइव वोल्ट की होती है, तो अगर कैपेसिटी निकालना होगा तो सी बराबर क्या होगा? किसी ऐसा सवाल देगा आपसे, किसी कंडक्टर में, है ना, पचास कूलाम आवेश देने पर उसके पोटेंशियल में फाइव वोल्ट का अंतर हो जाता है, फाइव वोल्ट की वृद्धि हो जाती है, तो उस कंडक्टर की कैपेसिटी क्या है? किसी कंडक्टर में पचास कूलाम आवेश देने पर उसके विभवांतर में फाइव वोल्ट का जो है वृद्धि हो जाती है, तो उस कंडक्टर की कैपेसिटी क्या है, है ना, उस कंडक्टर की धारिता क्या है? आप लगाएंगे सी बराबर क्यू बटे वी, क्यू का मान हो गया पचास कूलाम, है ना, और भी का मान फाइव वोल्ट, तो यहाँ से आप कटाएंगे पाँच दस पचास, ये हो गया टेन सी बटे वी, यह कूलाम बटे वोल्ट है, तो इसको आप लिखेंगे टेन फैराड, और यह जो है आपका आंसर हो जाएगा टेन फैराड, अर्थात उस उसके उस वह जो आपके पास कंडक्टर है उसकी जो कैपेसिटी वह कितनी होगी, वह टेन फैराड के इक्वल होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर किसी चालक में एक कूलम्ब आवेश देने से उसका विभव एक वोल्ट बढ़ता है, बढ़ जाता है। अगर किसी चालक में एक कूलम्ब आवेश, कहीं कूलम्ब लिखता है कहीं कूलाम लिखता है, दोनों ही चलता है, इसमें ध्यान रखिएगा, कूलाम भी लिखा तो वह भी सही है, कूलम्ब भी लिखा तो वह भी सही है। अगर किसी चालक में एक कूलम्ब आवेश देने से उसका विभव एक वोल्ट बढ़ जाता है तो उस चालक की धारिता एक फैराड होती है। बात क्लियर समझ गए? अगर किसी, है ना, अगर किसी चालक में, किसी कंडक्टर में एक कूलम आवेश देने पर उसमें एक, उसके वोल्ट में एक वोल्ट की वृद्धि हो जाती है तो उस चालक की धारिता क्या होगी, एक फैराड होगी। एक कूलम आवेश देने पर अगर उसमें एक वोल्ट की वृद्धि होती है तो यह क्या है, एक फैराड के इक्वल है। एक कूलम बटे एक फैराड, एक कूलम बटे एक वोल्ट इक्वल टू एक फैराड, है ना, वन कूलम बटे one volt equal to one farad. अब पूछेगा फैराड क्या है, तो फैराड के बारे में आप कह सकते हैं कि वह एक कूलम और एक वोल्ट के अनुपात को एक फैराड कहते हैं, है ना। एक कूलम और एक वोल्ट के अनुपात को क्या बोलते हैं, फैराड बोलते हैं। तो यह भी चीज आपको यहां से ध्यान में रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। फैराड बहुत बड़ा मात्रक है। देखिए फैराड जो होता है बहुत ज़्यादा यूनिट होता है, इसको आप कम जैसे बोलचाल में या किसी, या आप कह सकते हैं कि यूज में कम आया जाता है, क्योंकि ये बहुत बड़ा वोल्टेज है। फैराड जो है, फैराड एक बहुत बड़ा यूनिट है, बहुत बड़ा मात्रक है, इसलिए प्रयोग हेतु माइक्रोफैराड है ना, म्यू एफ माइक्रोफैराड यानी ten to the power minus six farad. इसको, यह जो माइक्रोफैराड है इसको माइक्रोफैराड एम, ये जो म्यू एफ है माइक्रोफैराड, इसलिए प्रयोग हेतु माइक्रोफैराड यानी ten to the power minus six farad, faraday मात्रक का प्रयोग किया जाता है। कहीं कहीं फैराड, कहीं कहीं फैराडे, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये माइक्रोफैराड को ten to the power minus six farad, faraday मात्रक का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि यह जो है अगर एक फैराड लेंगे, एक फैराड ये बहुत बड़ा है, एक फैराड बहुत बड़ा मात्रक होता है, इसलिए फैराड जब भी यूज होता है तो ten to the power minus six अर्थात माइक्रोफैराड में इसको यूज करता है। तो मैक्सिमम न्यूमेरिकल वगैरह में भी आप देखेंगे तो माइक्रोफैराड में ही आपको मिलेगा। तो क्या हुआ, इसलिए फैराड बहुत बड़ा मात्रक है, इसलिए प्रयोग हेतु माइक्रोफैराड म्यू एफ यानी ten to the power minus six farad faraday मात्रक का प्रयोग किया जाता है। Ten to the power minus six microfaraday का जो है इसका इसी मात्रक का प्रयोग किया जाता है, यह भी आप ध्यान में रख लीजिए। अब एक अगला टॉपिक है, किसी चालक की धारिता निम्नलिखित बातों पर निर्भर करती है। अब प्रश्न उठता है, जब धारिता को आप समझते हैं तो सवाल उठता है कि धारिता को किन, धारिता किन किन बातों पर निर्भर करता है, या वो कौन कौन सी बातें हैं जिस पर कि धारिता निर्भर करती है। तो इसके निम्नलिखित कुछ बातें हैं। देखिए, किसी चालक की धारिता निम्नलिखित बातों पर निर्भर करती है, कुछ बात है उसमें तीन केस है। देखिए, पहला केस है चालक के पृष्ठ क्षेत्रफल पर, है ना, मतलब कि कहना यह चाह रहे हैं कि धारिता जो डिपेंड करता है चालक के पृष्ठ क्षेत्रफल पर डिपेंड करता है। पृष्ठ क्षेत्रफल, सरफेस एरिया, है ना, पृष्ठ क्षेत्रफल जितना बड़ा होगा उस चालक की धारिता उतनी ज्यादा होगी। जिस चालक की पृष्ठ क्षेत्रफल जितनी बड़ी होगी उसकी धारिता उतना बड़ा होगा। जिस चालक का सरफेस एरिया, पृष्ठ क्षेत्रफल जितना कम होगा उसकी कैपेसिटी, उसकी धारिता उतनी ही कम होगी। तो यह पहला वाला आप समझ गए, चालक के पृष्ठ क्षेत्रफल पर जो है किसी भी चालक के पृष्ठ क्षेत्रफल पर धारिता निर्भर करती है, और चालक का पृष्ठ क्षेत्रफल बड़ा होगा तो धारिता उस पर ज़्यादा, ज़्यादा धारि, ज़्यादा धारिता का क्षमता होगा उसके पृष्ठ, उस कंडक्टर में, और अगर यदि उसकी पृष्ठ क्षेत्रफल कम है तो कंडक्टर में वह जो है कम धारिता वह ग्रहण कर पाएगा। दूसरा है चालक के चारों ओर के माध्यम पर, अर्थात चालक के चारों ओर के माध्यम पर भी धारिता निर्भर करती है। चालक के चारों ओर के माध्यम पर, चारों ओर के माध्यम पर भी, है ना, चालक के चारों ओर के माध्यम पर भी धारिता डिफाइन होती है, मतलब उस पर भी धारिता जो है निर्भर करती है कि अगर चारों, चारों ओर का माध्यम कैसा है उससे भी जो है वह प्रभावित होता है। कौन? धारिता। देखिए, अगर हवा या निर्वात, अगर, अगर एयर की बात करें या वैक्यूम में, एयर में या वैक्यूम में किसी चालक का विभव भी है, तो यह जो है एप्सिलॉन ई विद्युतशीलता वाले माध्यम में घिरे रहने पर उसका विभव V बटे ई अर्थात V बटे एप्सिलॉन हो जाता है। अतः किसी चालक की धारिता अपने चारों ओर के माध्यम पर निर्भर करता है। यहाँ पर यह दिखाने का प्रयास किया गया है इस एग्जाम्पल के द्वारा कि चालक के माध्यम पर, है ना, कि च, कि किसी चालक की जो धारिता है उसके चारों ओर के माध्यम पर कैसे डिपेंड करता है, वह इसमें बताने का प्रयास किया गया है। कहता है अगर हवा या निर्वात में किसी चालक का विभव भी है, हवा में या वैक्यूम में किसी चालक का विभव भी है और उसकी विद्युतशीलता ई है, है ना, इप्सिलॉन है विद्युतशीलता वाले माध्यम में घिरे रहने पर, अगर वह भी विभव है और विद्युतशीलता वाले माध्यम में घिरे रहने पर उसका विभव क्या हो जाता है, भी बटे ई हो जाता है। मतलब यह परिवर्तन होता है भी बटे ई, मतलब कि भी और जो वहाँ का विद्युतशील, जो विद्युतशीलता वाला माध्यम है उसकी जो मात्रा है वह भी बटे ई हो जाती है, अर्थात भी नहीं रहती। तो यह जो है परिवर्तन होता है चालक के चारों ओर के माध्यम पर। क्या है, किसका प्रभाव पड़ता है, तो उसके चारों ओर के माध्यम पर का प्रभाव जो है चालक के धारिता पर किस प्रकार पड़ता है वह इसमें दिखाने का प्रयास किया गया है। तो वही कहता है कि अगर हवा में निर्वात में किसी चालक का विभव भी रखिएगा और उसकी विद्युतशीलता अगर ई होगी तो अगर उस चालक पर विभव आप मापिएगा तो वह भी बटे ई हो जाएगा, अर्थात भी बटे एप्सिलॉन हो जाएगा, ऐसा बताता है। अतः किसी चालक की धारिता पर अपने चारों ओर माध्यम पर भी निर्भर करता है। अब ई का मान बढ़ेगा घटेगा तो क्या होगा, यहाँ पर भी वह जो है उसकी धारिता अलग अलग हो जाएगी। तो यह कुल मिलाकर के बात यह ध्यान रखना है कि चालक के चारों ओर के माध्यम पर भी जो है, माध्यम पर, माध्यम से भी जो है वह चालक की धारिता जो है निर्भर करती है चालक के चारों ओर के माध्यम पर। किसी चालक की धारिता चालक के चारों ओर के माध्यम पर भी निर्भर करती है। आगे तीसरा पॉइंट जो है इसको देखेंगे, दूसरा हो गया। तीसरा पॉइंट है आसपास में अन्य चालकों की उपस्थिति पर। आसपास में अन्य चालकों की उपस्थिति होने पर भी चालक की धारिता जो है प्रभावित होती है। किसी चालक की धारिता उस चालक के आसपास में अन्य चालकों की उपस्थिति पर भी जो है डिपेंडेंट करती है। वह कैसे, देखिए प्रेरण होता है। जब यहाँ देखिए प्रेरण होता है का अर्थ है जब एक चालक के बगल में दूसरा चालक हो, है ना, और अन्य चालक की उपस्थिति हो तो उससे क्या होती है, प्रेरण पैदा होती है। जैसे एक चालक है और इसके चारों ओर या कहीं पर भी एक दूसरा चालक भी जो है वह भी इसके आसपास से गुजरा है, तो क्या होगा, यहाँ पर दोनों के बीच में प्रेरण होगा, म्यूचुअल जो है इंडक्शन, ये परस्पर प्रेरण होगा, म्यूचुअल इंडक्शन होगा, परस्पर प्रेरण होगा, जिससे पहले चालक का है ना वह प्रेरण होने से क्या होगा, पहले चालक का विभव घट जाता है। अगर मान लीजिए ये चालक पहले से है, इसमें कुछ यह जो है अपने से इस जगह से करंट पासिंग हो रहा है इस कंडक्टर से, और इसी जगह बगल में हम दूसरा भी अगर पार कर दिए तो अब यहाँ पर क्या हो, ये दूसरा है, ये पहला है, लाल वाला पहला है, अगर इसके बगल से इसको पार कर दिए तो यहाँ क्या होगा, म्यूचुअल इंडक्शन होगा, परस्पर प्रेरण होगा, और इसके कारण क्या होगा, ये जो पहले वाला है, है ना, पहले वाला कंडक्टर जो है, इस कंडक्टर की, पहले वाले कंडक्टर की विभव घट जाएगी, अर्थात इसकी जो पोटेंशियल पहले थी इसके आने के बाद म्यूचुअल इंडक्शन परस्पर प्रेरण के बाद क्या होगा, इसकी जो पहले चालक की जो विभव है, जो पोटेंशियल है, वह क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा, पहले की जो है पहले की अपेक्षा घट जाएगी। अगर एक कंडक्टर अपने इसमें लगा हुआ है, जा रहा है इससे करंट, अब बगल में हम अगर दूसरे कंडक्टर को भी ला दें तो क्या होगा, प्रेरण होने के कारण क्या होगा, ये जो पहली पहली वाली जो कंडक्टर है इसमें विभव का मान क्या होगा, घट जाएगा, इसका विभव जो है, इसका पोटेंशियल जो है डिक्रीज कर जाएगा, घट जाएगा। विभव घट जाता है और उसकी धारिता बढ़ जाती है, और विभव घटने से क्या होगा, इसकी कैपेसिटी बढ़ जाएगी। विभव घटेगा तो कैपेसिटी बढ़ेगा। देखिए यह फार्मूला, विभव घटेगा पोटेंशियल घटेगा तो क्या होगा, कैपेसिटी बढ़ेगी। इस वैल्यू को अगर हम घटाते जाएंगे तो इसका मान बढ़ता जाएगा, इस वैल्यू को बढ़ाते जाएंगे तो इसका वैल्यू क्या होगा, घटता जाएगा। तो वही अगर अगर यदि इसमें विभव घटता है तो क्या होगा, धारिता बढ़ेगा, अब विभव बढ़ेगा तो धारिता घटेगा, तो विभव घट जाता है और उसकी धारिता बढ़ जाती है। अगर समीप लाया गया चालक भू संपर्कित हो, अर्थ कनेक्टेड हो, तो पहले चालक की धारिता और बढ़ जाती है। अब देखिए, अब अगर मैं समीप में जो लाया गया, जैसे मान लीजिए इस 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 कंडक्टर से करंट पार हो रहा था, इसके बगल में हम भू संपर्कित लाए, अर्थ कनेक्टेड कोई और दूसरा जो है इसके बगल में कोई कंडक्टर ला दिया इस तरह से, अर्थ सर्किट है ना, अर्थ कनेक्टेड वाला, भू संपर्कित वाला, तो इससे क्या होगा, पहले चालक की धारिता और बढ़ जाएगी, इसकी कैपेसिटी जो है और ज़्यादा बढ़ जाएगी। किसकी, रेड वाले की। अगर बगल में भू संपर्कित भू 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 संपर्कित अगर कोई भी आ, इसके बगल में हम लेते आए क्या चीज़, कोई भी कंडक्टर, तो क्या होगी, इसकी धारिता और बढ़ जाएगी, अर्थात इसका विभव और घट जाएगा, है ना। तो वही कहा, प्रेरण होता है जिससे पहले चालक का विभव घट जाता है और उसकी धारिता बढ़ जाती है। अगर समीप लाया गया चालक भू संपर्कित अर्थ कनेक्टेड हो तो पहले चालक की धारिता और बढ़ जाती है। पहले चालक की धारिता क्या होती है, और बढ़ जाती है। ये सब ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है, आप ध्यान रखिएगा। कहा जाएगा अगर किसी कंडक्टर के समीप दूसरा चालक कोई भूसंपर्कित लगा दिया जाए तो उसकी धारिता पर क्या असर पड़ेगा, धारिता बढ़ेगा, धारिता घटेगा, वोल्ट बढ़ेगा, वोल्ट घटेगा। तो ध्यान रखिएगा क्या होगा, उसका विभव, उसका भी जो है वह घटेगा और उसकी कैपेसिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो यह सब ध्यान में रखिएगा। कहेगा क्या चालक के चारों ओर के माध्यम से जो है किसी चालक की धारिता निर्भर करती है, तो हाँ करती है। किसी चालक के चारों ओर के माध्यम पर जो है किसी चालक की धारिता निर्भर करती है। किसी चालक की धारिता, किसी चालक की धारिता किसी चालक के चारों ओर के माध्यम पर निर्भर करती है, हाँ करती है। क्या चालक के पृष्ठ क्षेत्रफल पर चालक की धारिता निर्भर करती है? हाँ करती है। किसी चालक के पृष्ठ क्षेत्रफल पर चालक की धारिता निर्भर करती है। तो आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं। स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद।